नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Bihar में अहले सुबह से दिखा Taute तूफान का असर, black fungus के बाद अब व्हाइट फंगस ने बढ़ा दी चिंता। राज्य के 1 लाख शिक्षकों को website पर प्रमाण पत्र upload ना करना पड़ेगा महंगा। Bihar Sanskrit शिक्षा बोर्ड ने Madhyama के रिजल्ट किए जारी। देश भर में 24 घंटे में फिर आई ताजा मामलों में कमी। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। Bihar में अहले सुबह से दिखा Taute तूफान का असर। अरब सागर में उठे चक्रवात Taute ने दो दिन पहले उत्तर पश्चिम भारत में पांव पसारना शुरू किया, जिसके बाद अब इसका असर Bihar पर भी देखने को मिला। इसके तहत आज सुबह से ही राज्य के कई हिस्सों में झमाझम बारिश हुई। वहीं राजधानी Patna में दिन में ही रात सा नजारा देखने को मिला। काले उमड़ते बादल, गरज और चमक के साथ ही दिन भर लगातार बारिश होती रही। वहीं Patna के अलावे Vaishali, Muzaffarpur, Sitamarhi, Bhojpur, Buxar और Gaya सहित कई जिलों में तेज ठंडी हवा बहने के साथ ही बरसात हुई है। इस क्रम में Patna मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक संजय कुमार का कहना है कि चक्रवात धीरे धीरे समाप्त हो गया है, लेकिन उसका साइड इफेक्ट उत्तर प्रदेश एवं Bihar पर देखा जा रहा है। वहीं Bihar में इस तरह की स्थिति कल तक बने रहने की उम्मीद है, जिसके बाद धीरे धीरे मौसम सामान्य हो जाएगा। नौकरी के नाम पर ठगी करने का मामला आया सामने। राज्य में कोरोना काल में बेरोजगारी की भयानक समस्या आ गई है। इसका फायदा उठाते हुए ठगबाज भी सक्रिय हो गए हैं और रोजगार के नाम पर फंसाकर लोगों से रुपये ठगने के नए तरीके ईजाद कर रहे हैं। इस बीच ठगों ने राज्य स्वास्थ्य समिति के नाम पर सात कैटेगरी में स्वास्थ्य कर्मियों के करीब चार हजार पदों पर नियुक्ति का फर्जी विज्ञापन निकाल दिया। इसके साथ ही पंद्रह मई से शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन भी मंगवाना शुरू कर दिया, जिसमें अंतिम तिथि उनतीस मई की बताई। इसके लिए विज्ञापन में अलग अलग कैटेगरी वालों से सात सौ से तीन सौ पचास रुपये तक आवेदन शुल्क मांगे गए थे। वहीं राज्य स्वास्थ्य समिति की फर्जी website का मामला सामने आने के बाद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने एफआईआर कर ठगों पर कार्रवाई करने की बात कही है। बता दें कि ठगों ने इसका नाम state health society Bihar dot com रखा है, जिसके बाद राज्य स्वास्थ्य समिति ने Bihar के इस विज्ञापन को फर्जी बताते हुए इससे लोगों को सावधान रहने की अपील की है। Patna से होकर गुजरेगी बुलेट ट्रेन। आने वाले समय में Patna से होकर बुलेट ट्रेन चलेगी। सिर्फ Patna ही नहीं बल्कि Bihar के अन्य जिलों में भी बुलेट ट्रेन का रूट होगा। दरअसल रेलवे सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार द्वारा वाराणसी से हावड़ा तक चलाई जाने वाली नई बुलेट ट्रेन के रूट को तैयार कर रही है। इसके तहत वाराणसी के मडुडीह से हावड़ा तक हाई स्पीड बुलेट ट्रेन चलाने के लिए नए कॉरिडोर का तैयार किया जाना है। इसके लिए सरकार ने सर्वे एजेंसी के साथ ही वाराणसी रेलवे मंडल से नोडल पदाधिकारी को भी नियुक्त कर दिया है, जो सर्वे एजेंसी के साथ मिलकर नए कॉरिडोर के निर्माण के लिए काम करेंगे। इसी के तहत वाराणसी से हावड़ा जाने के क्रम में या Bihar के कई स्टेशन जैसे कि Buxar, Patna, बोधगया के साथ ही झारखंड के बड़ही, धनबाद होते हुए हावड़ा पहुंचेगा। इसके तहत अब Patna से होकर वाराणसी या हावड़ा तक बुलेट ट्रेन से जाने पर समय की काफी बचत होगी। बताते चले कि इस कॉरिडोर की लंबाई सात किलोमीटर होगी। black fungus के बाद अब व्हाइट फंगस ने बढ़ा दी चिंता। कोरोना की दूसरी लहर से जहां जीवन अस्त व्यस्त है, वहीं Bihar में black fungus के बढ़ते मामले लोगों को डरा रहे हैं। मगर इस बीच एक और वेरिएंट व्हाइट फंगस के संक्रमण का खतरा भी Bihar में मंडराने लगा है। इस बीमारी के चार मरीज पिछले दिनों Patna में मिले हैं। जानकारी के मुताबिक यह संक्रमण मुख्य रूप से फेफड़ों में होता है। इसके अलावा स्किन, नाखून, अंदरूनी मुंह, आमाशय, आंत, किडनी, गुप्तांग और ब्रेन को भी व्हाइट फंगस संक्रमित कर सकता है। वहीं पीएमसीएच के डॉक्टरों की माने तो जांच में चार मरीजों में कोरोना के लक्षण थे, मगर वह कोरोना से नहीं बल्कि व्हाइट फंगस से संक्रमित थे। मरीजों में कोरोना के तीनों test rapid antigen, rapid antibody और आरटीपीसीआर नेगेटिव पाए गए थे। वहीं जांच होने पर सिर्फ एंटीफंगल दवाओं से वे ठीक हो गए थे। डॉक्टरों के मुताबिक वैसे कोरोना मरीज जो ऑक्सीजन सपोर्ट पर है, उनमें यह फेफड़ों को संक्रमित कर सकता है। पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया का हुआ कोरोना से निधन। Bihar में उन्नीस सौ नवासी से लेकर 1990 तक राज्यपाल के रूप में पदभार संभालने वाले पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया का कोरोना से निधन हो गया। जानकारी के मुताबिक कोरोना संक्रमित होने के बाद वे गुड़गांव के एक अस्पताल में भर्ती थे, जहां बुधवार देर रात उन्होंने अंतिम सांसें ली। आपको बताते चले कि जगन्नाथ पहाड़िया राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री और हरियाणा के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं। उनके निधन पर राजस्थान सरकार ने आज एक दिन का राजकीय शोक और सरकारी दफ्तरों में छुट्टी का ऐलान किया है। पहाड़िया के निधन पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपनी व्यक्तिगत क्षति बताई है। वहीं विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, प्रदेश प्रभारी अजय माकन, डिप्टी सीएम सचिन पायलट सहित कांग्रेस भाजपा के कई नेताओं ने उनके निधन पर शोक जताया है। पंचायती राज मंत्री ने मास्क बनाने वाली दीदियों को दिया सम्मान। कोरोना काल में मास्क की उपयोगिता सबसे महत्वपूर्ण है और ऐसे में अच्छे किस्म का मास्क का उत्पादन होना बेहद जरूरी है। इसी को लेकर Bihar सरकार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने बीते दिन बुधवार को जमुई में विभागीय कार्यों की बैठक के बाबत बरहट मास्क उत्पादन केंद्र की दीदियों को उनके कार्य के लिए सम्मानित किया। इसके तहत उप विकास आयुक्त ने जानकारी दी कि जिले में पंचायती राज विभाग के द्वारा तेईस लाख मास्क को बांटा जाना है, जिसमें से जीविका समूह के द्वारा ही साढ़े दस लाख मास्क उपलब्ध कराए गए हैं और इनमें से करीब साढ़े नौ लाख मास्कों का वितरण भी विभिन्न पंचायतों में हो चुका है। इस काम में जीविका दीदियों की महत्वपूर्ण भूमिका को मंत्री सहित सभी अधिकारियों ने सराहा। वहीं इस दौरान मंत्री सम्राट चौधरी ने जमुई के अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट की जल्द स्थापना को लेकर कहा कि इसके लिए कार्य जारी है। राज्य के एक लाख शिक्षकों को website पर प्रमाण पत्र अपलोड न करना पड़ेगा महंगा। Bihar के करीब एक लाख तीन हजार शिक्षकों को सत्रह मई तक अपने प्रमाण पत्र विभाग की website पर अपलोड न करना महंगा पड़ेगा। दरअसल शिक्षा विभाग Patna हाईकोर्ट के आदेश पर नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच विजिलेंस टीम के द्वारा करवा रही है। इसके लिए विभाग ने सत्रह मई तक सभी नियोजित शिक्षकों को website पर प्रमाण पत्र अपलोड करने को कहा था, मगर फिर भी करीब एक लाख तीन हजार शिक्षकों ने इसे गंभीरता से नहीं लिया, जिसके बाद सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को अब ऐसे शिक्षकों के सभी ब्यौरे को website पर अपलोड करने को कहा गया है। इसके तहत सभी अधिकारियों को इकतीस मई तक मुख्यालय को ईमेल के जरिए रिपोर्ट मुहैया कराने का निर्देश दिया गया है। ब्यौरे के रूप में शिक्षक का नाम, संबंधित प्रखंड, नियोजन इकाई का नाम, शिक्षक शिक्षिका के पिता या फिर पति का नाम, पदस्थापित विद्यालय का नाम, नियुक्ति की तिथि, ईपीएफ खाता संख्या इत्यादि को एनआईसी की website पर अपलोड करना अनिवार्य है।
Bihar में जून के मध्य में मानसून पहुंचने के हैं आसार। कोरोना संकट के बीच Bihar में भीषण गर्मी का दौर लगातार जारी है। हालांकि चक्रवातीय असर के कारण प्री मानसून में ही 21 प्रतिशत से अधिक बारिश हुई है और फिलहाल मौसम सुहावना बना है, मगर गर्मी बढ़ने की आशंका से सूबे में मानसून की दस्तक का सभी को इंतजार है। मौसम विभाग के मुताबिक केरल में इकतीस मई को दक्षिण पश्चिम मानसून के पहुंचने की संभावना है, जिसके बाद ही जून के पहले हफ्ते तक सटीक अनुमान लगाया जा सकेगा कि Bihar में मानसून की एंट्री कब हो रही है। हालांकि मौसम विभाग Patna के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार इस वर्ष Bihar में मानसून की एंट्री जून महीने के दूसरे या फिर तीसरे सप्ताह में यानी कि 14 से 19 जून के बीच हो सकती है। Bihar Sanskrit शिक्षा बोर्ड ने Madhyama के रिजल्ट किए जारी। Bihar Sanskrit शिक्षा बोर्ड ने वर्ष 2020 एवं 2021 के दसवीं यानी कि Madhyama परीक्षा के रिजल्ट की घोषणा बीते दिन बुधवार को कर दी है। इस बार लॉकडाउन के कारण पहली बार Madhyama परीक्षा का परिणाम Patna की जगह जिले के बाबू बड़ही प्रखंड के मुरहदी गांव से जारी किया गया है, जो कि बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर भारती मेहता का पैतृक गांव है। इसके तहत वर्ष 2020 की परीक्षा में तकरीबन तेईस हजार छात्र छात्राएं परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें लड़कों के रिजल्ट का प्रतिशत अंठानवे दशमलव पाँच नौ एवं लड़कियों की उत्तीर्णता का प्रतिशत अंठानवे दशमलव चार दो प्रतिशत रहा, जबकि इस सत्र में 114 लड़के व 136 लड़कियां अनुत्तीर्ण रहीं। वहीं वर्ष 2021 के सत्र में तकरीबन 12,500 बच्चे परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें नवासी दशमलव तीन सात प्रतिशत बच्चे सफल रहे और संतावन लड़के व छियासठ लड़कियां अनुत्तीर्ण रहीं। बता दें कि Madhyama में कुल 700 अंकों की परीक्षा होती है। वहीं लॉकडाउन के बाद टॉप टेन की सूची बोर्ड के एक्सपर्ट टीम के द्वारा उनके साक्षात्कार के बाद जारी की जाएगी। छात्र छात्राएं अपना result B S S B P T A T dot com पर देख सकते हैं। Bihar का हिट कोविड ऐप देश भर में होगा हिट। 17 मई को सीएम नीतीश कुमार द्वारा लॉन्च किया गया Bihar का अपना ऐप यानी कि हिट कोविड ऐप देश भर में हिट हो चुका है। यही नहीं, खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस ऐप की तारीफ की है और अब इसे राष्ट्रीय स्तर पर लागू किए जाने की तैयारी है। आपको बता दें कि इस ऐप की जानकारी कोविड समीक्षा बैठक के दौरान Patna के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने पीएम मोदी को दी थी, जिसके बाद से पीएम इस बिहारी ऐप के मुरीद हो गए थे और अब इसे देश भर में लागू करने की तैयारी हो रही है। आपको बता दें कि इस ऐप को खासतौर से होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना मरीजों की बेहतर देखभाल के लिए बनाया गया है और इस काम में स्वास्थ्य कर्मियों के साथ ही आशा कार्यकर्ताओं और एएनएम को भी लगाया गया है, जिसके तहत उन्हें दिए गए टैबलेट में हिट कोविड ऐप इंस्टॉल किया गया है और इसके जरिए ही वे अपने क्षेत्र में होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों का पूरा डेटाबेस तैयार करेंगे, जिसके आधार पर होम आइसोलेट मरीजों की सही रूप से देखभाल की जाएगी। राज्य में नहीं है ऑक्सीजन की कोई कमी। राज्य में ऑक्सीजन के हाहाकार के बीच कई ऑक्सीजन प्लांट से उत्पादन शुरू किए गए, जिसके बाद तेजी से ऑक्सीजन उत्पादन बढ़ा है, मगर दूसरी तरफ अब ऑक्सीजन की मांग में भी कमी देखी जा रही है। वहीं ऑक्सीजन की समस्या अचानक न आ जाए, इसके लिए सरकार के प्रयास से निजी क्षेत्र में प्रतिदिन छियालीस टन मेडिकल ऑक्सीजन का उत्पादन हो रहा है, जो कि एयर सेपरेशन यूनिट के जरिए हो रहा है। वहीं केंद्र ने भी Bihar के कोटे का ऑक्सीजन बढ़ाकर दो सौ चौहत्तर टन कर दिया है, जिसमें से रिपोर्ट के मुताबिक 18 मई तक केवल एक सौ अड़सठ टन मेडिकल ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी। वहीं उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव ने बताया कि बिहटा का प्लांट चालू होते ही प्रदेश के अंदर मेडिकल ऑक्सीजन उत्पादन की क्षमता इक्यावन टन हो जाएगी, जिससे अब फिलहाल ऑक्सीजन की कमी जैसी स्थिति नहीं रहने वाली है।
नालों की उड़ाही होगी अगले एक सप्ताह में। संभावित बाढ़ और जलजमाव की स्थिति को देखते हुए Bihar सरकार पहले से ही सजग रूप से काम कर रही है। यही कारण है कि अब नालों की उड़ाही का काम जल्द ही शुरू करने की बात कही जा रही है। इस बाबत नगर विकास एवं आवास विभाग के प्रधान सचिव आनंद किशोर ने बुधवार को गहन समीक्षा बैठक की है। बैठक में नगर आयुक्त, Patna प्रबंध निदेशक बुडको, Patna नगर निगम के सभी अंचलों के कार्यपालक पदाधिकारी, दानापुर, फुलवारी शरीफ व खगौल नगर निकाय सहित बुडको व अन्य विभाग के पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है, जिसके तहत कोरोना महामारी के कारण नाला उड़ाही के कार्य में कुछ विलंब हुआ है। इस कारण डबल शिफ्ट में नालों की उड़ाही करने का आदेश जारी किया गया है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में फैंस को स्टेडियम आने की मिल सकती है मंजूरी। कोरोना के कारण क्रिकेट फैंस स्टेडियम में जाकर मैच नहीं देख पा रहे थे, लेकिन बीते दिन बुधवार से इंग्लैंड के साउथहम्पटन में इंग्लिश काउंटी चैंपियनशिप में फैंस आने लगे, जिसके बाद से भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच होने वाले डब्ल्यूटीसी फिनाले में भी दर्शकों के शामिल होने की उम्मीद जाग उठी है। आपको बता दें कि साउथहम्पटन में ही भारत और न्यूजीलैंड के बीच वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल होना है। क्रिकबज की खबर के अनुसार फाइनल में 4000 फैंस आ सकते हैं। हैम्पशायर काउंटी क्लब के हेड रॉड बेंसगॉब ने बताया कि England and Wales cricket board और आईसीसी के अनुसार फाइनल में 4000 फैंस को स्टेडियम में आने की अनुमति मिल सकती है। रॉड ब्रेंसग्रोव ने कहा कि 50 फीसदी फैंस आईसीसी के स्पॉन्सर होंगे, जबकि 2000 टिकट बेचे जाएंगे। हमें अब तक इससे दोगुने आवेदन मिल गए हैं। देश भर में 24 घंटे में फिर आए ताजा मामलों में कमी। देश भर में कल के बाद आज फिर से तीन लाख से कम मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं मौत के आंकड़े में भी कमी आई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में देश भर में कोरोना के दो लाख छिहत्तर हजार सत्तर नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान कुल तीन हजार आठ सौ चौहत्तर मरीजों की जांच ली गई है। वहीं इस दौरान कुल तीन लाख उनहत्तर हजार सतहत्तर लोग संक्रमण से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद कुल एक्टिव केस देश भर में इकतीस लाख उनतीस हजार आठ सौ अठहत्तर हो गई है। वहीं अगर हम बात अपने Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते चौबीस घंटे में कुल छह हजार उनसठ नए कोरोना केस आए हैं। वहीं इस दौरान बारह हजार तैंतालीस लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या अंठावन हजार छह सौ दस हो चुकी है। वहीं अच्छी खबर यह है कि Bihar में लगातार मामलों में कमी आ रही है और रिकवरी रेट बढ़े हैं, जो कि बढ़कर नब्बे दशमलव छह चार फीसदी हो चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार Bihar में लॉकडाउन के बाद बेरोजगारी को दूर करने की दिशा में सरकार को क्या-क्या काम किए जाना चाहिए? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।